नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ANM 9212 भर्ती में। जितने भी आप सभी के सवाल हैं, कमेंट हैं, हमने सभी देख लिया है और यहाँ पर उन सभी कमेंट पर आप सभी के सवालों पर बात करेंगे और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी मिली है, उसको भी लेकर के शेयर करेंगे आप सभी के बीच में। और सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पर ये हो रही है कि अभी भी कुछ ज़िलों के जिलेवार पीडीएफ, जिला पीडीएफ मिल नहीं पाया है और आप लोगों के लगातार फ़ोन भी जा रहे हैं, हमारे पास भी फ़ोन आ रहे थे और एडमिन जो है ग्रुप में उनके पास भी लगातार फ़ोन जा रहे हैं। किसी के लिए देखिए संभव नहीं हो पा रहा है कि वो पीडीएफ मिले कैसे, क्योंकि उसके लिए केवल हम लोग रिक्वेस्ट कर सकते हैं उन संबंधित जिला के सीएमओ ऑफिस से, और जैसे ही पीडीएफ मिलती जाएगी आप लोगों को शेयर करते जाएंगे। और हमें लग रहा है शायद अभी भी सात आठ ज़िले ऐसे हैं कि जिनकी पीडीएफ नहीं मिल सकी है, बाकी की पीडीएफ ग्रुप में शेयर कर दी गई है। और कल हमने पूरी कोशिश की थी कि सारी पीडीएफ मिल गई होती तो सारी पीडीएफ एक साथ हम शेयर कर देते। अभी पूरी कोशिश हमारी है कि जैसे ही सभी ज़िलों की पीडीएफ मिल जाएगी, एक बार हम पूरे पचहत्तर ज़िलों की पीडीएफ आज तो वैसे हर हाल में हम शेयर कर देंगे और दोपहर से पहले पहले शेयर कर देंगे। अगर कोई एक दो ज़िला अगर रह भी जाता तो कोशिश करेंगे पूरी कि उन ज़िलों के भी पीडीएफ मिल जाए और ग्रुप में एक साथ शेयर करेंगे। तीनों ग्रुप में पूरा पचहत्तर ज़िलों का पीडीएफ एक साथ आपको मिलेगा, एक साथ दिख जाएगा, उस तरह से शेयर करेंगे। दूसरी यहाँ पर दिक्कत आ रही है सबसे बड़ी जिला आवंटन वाली। समझ से परे चीज़ें हैं कि यहाँ पर जो आपने पांच प्रेफरेंस दिया है उसके बाहर का जिला क्यों आपको दिया गया। हर ज़िले में सीटें जब हैं खाली बची हैं, अभी तो प्रोविजनल की बहनें बची हैं, उनको तो अभी जिला प्रेफरेंस पे नहीं लिया गया है, अभी तो हर ज़िले में सीटें बची हैं, उसके बावजूद आपको अपने पांचों प्रेफरेंस में से कोई दूसरा ज़िला कैसे मिल सकता है। कुछ बहनें कह रही हैं कि हमें हमारा नाम नहीं मिल पा रहा है, जितनी पीडीएफ होगी उतनी पीडीएफ आपने चेक कर ली होगी, केवल पाँच पीडीएफ ना चेक करें। अगर आपका नाम ना मिल पाया हो तो आप बाकी के भी पीडीएफ चेक करिए, क्योंकि बहुत लोगों को बाकी पाँच ज़िले के अलावा दूसरे ज़िलों में भी उनको आवंटित कर दिया गया है ज़िला। ऐसा होना नहीं चाहिए चाहिए था। आप क्या बताया, इसमें कुछ चीज़ें समझ में नहीं आ पा रही किस तरह से इन्होंने जिला आवंटन विभाग की तरफ से किया गया है। और अभी आप लोग केवल ज्वाइनिंग पर फोकस करिए, ट्रांसफ़र आदि को लेकर के बाद में देखते हैं कैसे क्या हो सकता है। अभी तो केवल आप लोग जो भी जिला मिला है ज्वाइनिंग करिए। ऐसा होना नहीं चाहिए था, बड़ी उम्मीदें सबकी थी कि सबको अपना जिला मिल जाना चाहिए, मिल जाना चाहिए था। और आप लोग तो भी फ्रेश सेलेक्टेड थे, अभी तो प्रोविजनल की बहनें हैं। दो चार ज़िलों की बात समझ में आती है, लेकिन जितनी बहनें अभी तक बता रही हैं कि हमें अपना ज़िला नहीं मिला, even first second third preference का ज़िला नहीं मिल पा रहा है, उनके नंबर अच्छे हैं, उसके बावजूद मेरिट के आधार पर जिला अलाटमेंट होता है। अब इसमें सबसे ज़्यादा दिक्कतें लखनऊ वाली बहनों को हुई हैं। लखनऊ के लिए प्रेफरेंस तो ज़्यादा आ गए थे, ये तो हमने पहले आपको बताया था कि लखनऊ कुछ शहर ऐसे हैं जहाँ पर प्रेफरेंस काफ़ी ज़्यादा आ गए थे, जिसकी वजह से भी कुछ बहनों को कोई दूसरा ज़िला मिल गया। लेकिन सेकेंड या थर्ड में से भी अगर ना मिला हो, नंबर आपके ठीक ठाक हैं, तो फिर ये दिक्कत वाली बात है कि फिर आप आपने बड़ी उम्मीदें लगाई होगी कि हमें ये ज़िला मिल जाएगा कम से कम सेकंड या थर्ड का, कोई दूर का ज़िला मिल गया तो फिर वही है कि ड्यूटी करने में दिक्कतें। खैर यहाँ पर प्लीज़ आप लोग केवल ज्वाइनिंग पर फोकस करिए, क्योंकि जिला अलाटमेंट जो विभाग से होना था वो तो कर दिए हैं।
वीडियो को पूरा सुनिएगा कंप्लीट। आप अगर आप थोड़ा भी स्किप करते हैं, हो सकता है कोई इन्फॉर्मेशन हमने दी हो आप तक ना पहुंच पाई हो, तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा कंप्लीट सुनिएगा। हमने पूरा नोट्स बना डाला है कि क्या क्या चीज़ें आपको बतानी है, कुछ जो जानकारी मिली उसको भी लेकर के। जिनका भी लिस्ट में नाम ना मिल पाया हो, जैसे कुछ लिस्ट अधूरे हैं क्या, एक आप देखेंगे नोटिस आई थी उसमें किस ज़िले में कितने सिलेक्टेड हैं सात हज़ार एक सौ नवासी में से, आप सभी को याद है और आप सभी के पास वो पीडीएफ होगा। ग्रुप में हमने पहले ही दिन शेयर कर दिया था, जिस दिन ग्रुप बनाए थे हमने सा, सारी पीडीएफ उसमें हमने शेयर कर दी थी। हालांकि पीडीएफ उसमें आप पूरा सर्च करेंगे क्योंकि फिर उसमें मेंबर भी ज्वाइन हुए हैं, कुछ मैसेज भी हो सकता है बीच में हुए हों, तो पीडीएफ आपको ढूंढने में दिक्कत हो रही होगी, तो प्लीज़ थोड़ा सा आप देख लीजिएगा। बाकी हम पीडीएफ फिर से शेयर कर देंगे। हम आज जितने भी पीडीएफ है आपकी जिला पीडीएफ के अलावा जितने भी नोटिस की पीडीएफ है सभी के सभी शेयर करेंगे। तो जितने उस पीडीएफ में एक जो जिलेवार कितना सिलेक्शन हुआ है, चयन हुआ है, हम पीडीएफ आपको फिर से दिखा देंगे अभी, एक बार देख लीजिएगा आप, लेकिन पहले एक बार आप पूरा सुन लीजिए ध्यानपूर्वक। तो उसमें किस ज़िले में कितना सिलेक्शन हुआ है ना, तो उस ज़िले की पीडीएफ में उतने लोगों का नाम होना चाहिए। अगर नहीं है मतलब वो पीडीएफ अधूरी है, मतलब आपको के पास जो पीडीएफ गई है उसमें कोई पेज मिस हुआ है या फिर कोई पीडीएफ की लिस्ट आपसे मिस हुई, छूटी है आपसे, तो पीडीएफ अधूरा है। ये भी ये भी हो सकता है कि आपका नाम ना मिला हो। तो पीडीएफ आप पहले एक बार देख लीजिए इसको, इस चीज़ को कि जो हम आपको बताना चाहते हैं। जैसे ये वाली पीडीएफ है, मान लीजिए आपको आगरा की पीडीएफ मिली और उसमें टोटल 128 बहनों को ये ज़िला अलाट हुआ है, तो उस लिस्ट में 128 बहनों के नाम होने चाहिए। अगर 128 बहनों के नाम नहीं है मतलब वो लिस्ट अधूरी है। इस वजह से भी आपको अपना नाम ना मिल पाया हो, ये भी चीज़ें संभव हैं। तो पूरी लिस्ट आप देखिएगा। बाकी हम आज दोपहर तक पूरी लिस्ट जितनी हमारे पास मिल पाएगी, बाकी देखिए हम पूरे दिन कोशिश कर रहे थे रात को 11 बजे 12 बजे तक जा करके कि मिल जाए पीडीएफ, आपको तुरंत शेयर कर दें, लेकिन नहीं मिल पा रहे। सुबह छः बजे से ही लगातार देख रहे हैं, छः सवा छः बजे से लगातार कि कोई भी पीडीएफ मिल जाए तो आप सबको शेयर कर दें। कुछ पीडीएफ हमारे पास आज भेजी गई हैं, मतलब नंबर से हमें पता भी नहीं कि पीडीएफ हमें किसने भेजा है, हमारे नंबर पे पीडीएफ आया था, तो उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। और वो पीडीएफ फर्स्ट टाइम हमें भेजा गया इस तरह से, फिर वो पीडीएफ हमने ग्रुप में फॉरवर्ड कर दी, हर ग्रुप में पहुंच भी गया होगा। इसी तरह से कल भी कुछ पीडीएफ हमारे पास डायरेक्टली आए थे, तो वही चीज़ें सब पता नहीं चल पा रही हैं। बस ये है कि आप लोग ही मदद करते हैं, आप लोग ही सहयोग करते हैं, अकेले कुछ नहीं किया जा सकता है। आप सब लोग सहयोग करते हैं और इसी से हम लोग आपस में एक दूसरे से जो जो भी चीज़ें होती हैं शेयर करते हैं, इन्फॉर्मेशन हो चाहे पीडीएफ हो। तो जिन ज़िलों की पीडीएफ नहीं मिल पाई, अगर आप में से किसी के पास हो प्लीज़ आप हमें भेजिए और उसे आज हर हाल में दोपहर तक सभी को मिल जाना चाहिए, ये कोशिश है। और कुछ बहनें ऐसी भी हैं कि जैसे आप किसी भी ग्रुप में ना जुड़े हों, तो एक बार हम अभी जब ये वीडियो है ना इसके कमेंट में आप जाइएगा, एक जो नया वाला ग्रुप है जिसमें अभी मेंबर अभी हैं जुड़ सकते हैं, वो वाला ग्रुप हम शेयर कर देंगे। अगर वो ग्रुप भी अगर फिल हो गया, मेंबर फुल हो जाएंगे, तो हम एक नया ग्रुप तुरंत बना देंगे।
लेकिन पीडीएफ आज आप सभी को मिल जाएंगी। तो जो बहनें किसी भी ग्रुप में ऐड ना हो, अभी हम एक ग्रुप कमेंट में पिन कर देंगे, आप व्हाट्सएप ग्रुप है, आप उस पर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। और अगर उसमें मेंबर फुल की अगर ऐसी कोई दिक्कत है तो फिर एक नया ग्रुप बना करके फिर से हम कम्युनिटी पोस्ट पर भी डाल देंगे, वीडियो के कमेंट में डाल देंगे, पिन कर देंगे, तो बिल्कुल आपको ऊपर कमेंट दिख जाएगा, आपको कमेंट में ढूंढना नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो जो बहनें किसी भी ग्रुप में ना हो तो आप ग्रुप से ज़रूर जुड़ जाएँ। ये ग्रुप केवल और केवल आप लोगों को पीडीएफ के लिए है, बस इसका कोई पर्पज़ नहीं है कि आप लोगों को पीडीएफ मिल जाए, क्योंकि ऐसे हम दिखा तो सकते हैं लेकिन पीडीएफ आपको मिलेगा कैसे। एक जो आपको चरित्र प्रमाण पत्र बनाना है उसमें भी पीडीएफ आपके पास होना चाहिए, उसकी प्रिंट आउट आप निकलवा लेंगे। डॉक्यूमेंट से क्या आपको सभी बनवाने हैं, अब उसी को लेकर के बात करेंगे। लेकिन एक नोटिस और देख लीजिए, ये नोटिस अभी मिली है थोड़ी देर पहले। इस नोटिस में जिन बहनों को मुख्यमंत्री जी अपने हाथों से नियुक्ति पत्र वितरण करेंगे उनकी पूरी डिटेल है, उन बहनों का नाम है। टोटल यहाँ पर सोलह, माफ़ी चाहूँगा, टोटल यहाँ पर अट्ठाईस बहनें हैं जिनको मुख्यमंत्री जी अपने हाथों से नियुक्ति पत्र वितरण करेंगे। ऐसे तो लखनऊ में बहुत सारी बहनों को नियुक्ति पत्र वितरण होना है, आप लोग जानते हैं लखनऊ में जिन बहनों को अलाट हुआ है, लेकिन जिन बहनों को दूसरे जिलों से बुला करके लखनऊ में मुख्यमंत्री जी के हाथों से नियुक्ति पत्र वितरण करवाना है, उसमें लखनऊ की भी बहनें हैं और शेष आठ जिले की और बहनें हैं, तो उन सभी बहनों का नाम यहाँ पर डिटेल पूरा है। नीचे वही है कि क्या क्या उनको डॉक्यूमेंट्स लेकर के आने हैं। अगर आप ध्यान से यहाँ पर देखेंगे, क्योंकि बाकी लोगों को भी बहुत बड़ी समस्या हो रही कि हमें इक्कीस तारीख को डॉक्यूमेंट्स कौन सा लेकर के जाना है। आप सभी के पास हमारे वीडियो की प्रॉपर साउंड मतलब प्रॉपर आवाज़ जाती तो है ना, ऐसा नहीं कि आपको आवाज़ धीरे सुनाई देती हो, तो प्लीज़ थोड़ा सा वॉल्यूम अपने मोबाइल का थोड़ा सा कर लीजिएगा तेज आप। तो हमारी पूरी कोशिश होती है कि आप, आप तक जो भी जानकारी हो बिल्कुल क्लियर सही तरीके से हम पहुंचा पाएँ। और सभी ज़िलों की पीडीएफ न मिल पाने की वजह से भी हमें भी बहुत दिक्कत हो रही है कि आकाश जल्दी से मिल जाए पीडीएफ तो हम आप लोगों को शेयर भी कर दें। कुछ बहनें अपना नाम नहीं ढूंढ पा रही, उससे भी बहुत दिक्कतें हो रही हैं, तो आप लोग घबराएं नहीं, आज जो भी है आज फाइनल हम लोग कर लेंगे और कोशिश हम करेंगे कि आज जिन बहनों को पीडीएफ है, जिन बहनों का नाम नहीं मिल पाया है, तो एक रिक्वेस्ट आप सभी से हम और करेंगे, आप सभी से करेंगे, क्योंकि अकेले हम कर नहीं पाएंगे। ये रिक्वेस्ट ये है कि हम आपस में, जैसे किसी बहन का नाम नहीं मिला, किसी दूसरे बहन से संपर्क कर लिया उन्होंने, दो चार बहनें मिल करके उनका नाम ढूंढने की कोशिश करें। प्लीज़ ये रिक्वेस्ट है आप लोगों से। हम ग्रुप भी आज चैट भी ऑन कर देंगे, लेकिन उसमें केवल और केवल जो काम की बातें हो सिर्फ वही करनी है। ऐसा नहीं कि पीडीएफ नहीं मिला तो उसके लिए हम परेशान हैं, नहीं, किसी चीज़ के लिए नहीं। जो बिल्कुल काम की बातें होंगी, तो जिस बहन का भी कहीं नाम ना मिला हो या कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज़ हमें आपस में भी थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन को शेयर करते रहना है।
क्योंकि हम सभी एक परिवार की तरह हैं और परिवार में एक दूसरे की मदद करेंगे, सबका उसमें भला हो जाएगा, सब सबकी सहायता हो जाएगी। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे डॉक्यूमेंट्स में पहचान पत्र के रूप में आधार कार्ड मूल रूप में लेकर के आना है। साथ ही जन आपके जनपद से उपरोक्त सूची में सम्मिलित अभ्यर्थियों को कार्यक्रम में ले आने हेतु, अच्छा ये नोडल अधिकारियों के लिए हो गया। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट्स नहीं मांगे जा रहे हैं, मतलब आपका एडमिट कार्ड हो गया, आपका आधार कार्ड हो गया, इतना पर्याप्त है। बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ज्वाइनिंग के समय देने होते हैं। लेकिन एक जिला सीएमओ से हमने भी एक देखा, एक लेटर पीडीएफ था, उसमें ज्वाइनिंग के समय मतलब Joining Letter मिलने के समय ही वे डॉक्यूमेंट्स मांगे जा रहे हैं। तो सभी डॉक्यूमेंट्स बनवा करके तो दे पाना संभव नहीं लग रहा है, लेकिन उसकी वजह से आपको दिक्कत नहीं होगी। अगर वहाँ पे वो सीएमओ सर बोलते हैं कि नहीं आपको देना ही है बनवा करके, आप अपने ज़िले में इसको पता करना है, ठीक है, संबंधित ज़िले में। और ध्यान दीजिएगा कि आपका सिलेक्शन मतलब आपको जो ज़िला अलाट हुआ है उस ज़िले से, उस सीएमओ ऑफिस से आप लोगों से संपर्क भी किया जाएगा। तो आप अपने मोबाइल फ़ोन ऑन रखिएगा और फ़ोन आए तो आप तुरंत रिसीव कर लीजिएगा। सभी के लिए मैं बता रहा हूँ, सभी पचहत्तर जिलों के लिए। ऐसा नहीं कि जिन बहनों को मुख्यमंत्री जी के हाथों से नियुक्ति पत्र मिल रहा है सिर्फ उन्हें, सभी के लिए बता रहे हैं यहाँ पर कि सबको जो है यहाँ पर फ़ोन कॉल संपर्क करके, तो उसमें डॉक्यूमेंट संबंधी जो भी चीज़ें हैं ना, कुछ बहनों को आज बुलाया भी गया है सीएमओ ऑफिस में, कुछ बहनों को आज उनके संबंधित आवंटित जिले के सीएमओ ऑफिस में बुलाया भी गया है डॉक्यूमेंट्स की तैयारी के लिए। और आप सबको भी यही कार्य करना है कि जो डॉक्यूमेंट्स हमें तैयार करने हैं, जैसे कोई शपथ पत्र है, कोई स्व घोषणा पत्र है, तो उसका फॉर्मेट या कैसे लिखना क्या करना है वो जा कर के अपने हम सीएमओ ऑफिस से पता कर लेंगे। दो चार बहनें भी गई, उनको पता चला, उनके माध्यम से बाकी लोगों को पता चल जाएगा। तो ये चीज़ें हमें ग्रुप में शेयर करते रहना है, ठीक है। हम चैट ऑन कर देंगे, आप सभी लोग शेयर करते रहिएगा आपस में। बस ये है कि बहुत ज़्यादा जो जो आवश्यक मैसेज हो बस वही हमें शेयर करना, ताकि सभी मैसेज आप लोग देख पाएँ। अगर उसमें कुछ मैसेज ऐसे ही हम लोग कर रहे हैं, आपस में बातचीत कर रहे हैं, तो फिर वो बहुत सारा मैसेज होने की वजह से जो इंपॉर्टेंट जो मैसेज होंगे वो आप तक पहुंच नहीं पाते हैं। तो बस इसीलिए आप सभी सभी से रिक्वेस्ट यहाँ पर है। तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको बनवाने हैं उसके लिए आप पता कर सकते हैं अपने सीएमओ ऑफिस से। और एक जो चरित्र प्रमाण पत्र है अपने संस्था से बनवाना है, तो मान लीजिए कहीं आपका दूर कहीं आपका इंस्टीट्यूट है, आप वहाँ पे कैसे जा जाएंगे आप, या फिर अदर स्टेट में है, तो उसके लिए भी हमें बात कर लेना है। वैसे वो इतना अनिवार्य वो मांगेंगे नहीं, हमें हमें पूरा पता है, लेकिन फिर भी मान लीजिए किसी सीएमओ ऑफिस से बोला गया नहीं कि आपको देना ही देना है तभी आपकी ज्वाइनिंग कराएंगे, तो वहाँ पर हम बनवा करके ले जाएंगे। बाकी Joining Letter लेने के समय ये डॉक्यूमेंट्स अनिवार्य नहीं होते हैं जहाँ तक हमें पता है, क्योंकि आप लोग फाइनली सिलेक्टेड अभी ज्वाइनिंग करने जाएंगे आगे, अभी तो केवल आपको Joining Letter मिलने वाला है। उसमें संबंधित अपने डॉक्यूमेंट्स जो आपके पास है पहले से अवेलेबल वो आप लेकर के जा सकते हैं, कुछ घोषणा पत्र आप लेकर के जा सकते हैं, और जो राजपत्रित अधिकारियों से लिखवाना है, चरित्र चरित्र प्रमाण पत्र बनवाना है, वो भी आप बनवा सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती, उनके पास फॉर्मेट होता है, आप बनवा लीजिए, या फिर अपना फॉर्मेट आप एक ले लीजिएगा जो आपको फॉर्मेट नोटिस के अंतर्गत दिया हुआ है।
अब इसमें देखिए जो डॉक्यूमेंट्स आपको ये लेकर के जाने हैं, इसको लेकर के आप लोग परेशान तो इसके लिए केवल एक सोल्यूशन है कि हम अपने सीएमओ ऑफिस चले जाएं, आपसे संपर्क किया जाएगा। सभी लोग अपने मोबाइल नंबर ऑन रखें और आप ऐसे भी अपने सीएमओ ऑफिस जा कर के आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें तो उसमें ठीक, कोई दिक्कत नहीं है। एक जो आपका स्वस्थता प्रमाण पत्र है, क्योंकि ये आपके मुख्य चिकित्सा अधिकारी द्वारा ही निर्गत होगा, तो आपको तो जाना ही पड़ेगा इसके लिए अपने सीएमओ ऑफिस, उसमें दूसरा कोई विकल्प है नहीं। और एक आपका जो दो दो राजपत्रित अधिकारी है, ये आप अपने क्षेत्र में कोई भी दो गैजेटेड गैजेटेड ऑफिसर हैं आपके, जैसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल है या फिर कोई गवर्नमेंट संस्था है, तो वहाँ से जाकर के आप ये बनवा सकते हैं। एक ये वाली दिक्कत आ रही होगी, ठीक है। तो अगर ये कोशिश करिएगा आप लोग, इससे पहले से आपने कोई चरित्र प्रमाण पत्र बनवा करके रखा हो, ऐसा हो सकता है आपके पास हो, या अगर आपने न बनवाया हो तो बनवाने की कोशिश करिए अगर बन जाए तो। बाकी अपने सीएमओ सर से भी आप लोग बात कर लीजिएगा कि सर इस प्रकार से हम बाद में दे सकते हैं क्या, क्योंकि हर ज़िले के सीएमओ ऑफिस वहाँ पे किस प्रकार से वो डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं उनके ऊपर भी चीज़ें डिपेंड करती है। तो हम सबके लिए एक जैसी चीज़ें तो नहीं बता पाएंगे, लेकिन इसकी वजह से दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए। बाकी कोशिश आपको ये करना है कि अगर मांगा जाता तो आपको बनवा लेना है इक्कीस तारीख के लिए ही। बाकी आगे तो आपको देना ही पड़ेगा ज्वाइनिंग के समय, तो आप पहले बनवा लेंगे तो आपका कार्य भी हो जाएगा। आगे आपको जो कार्य करना ही करना है, बस ये है कि किसी के लिए ये संभव ना हो कि हम तुरंत कैसे बनवा पाएँ, कहीं डिस्टेंस ज़्यादा हो तुरंत जा कर के ना बनवा पाएँ, तो उस स्थिति में आप अपने ज़िले में सीएमओ ऑफिस में प्लीज़ बात कर लीजिएगा। उसके लिए कोई भी हमें लापरवाही अपने स्तर से नहीं रखना है। एक ही आपको जो स्वघोषणा पत्र है ये आपको ऐसे ही एक सिंपल फॉर्मेट पर लिख करके देना होगा। ये फॉर्मेट आपको अपने सीएमओ ऑफिस से मिल जाएगा। और ये जो शपथ पत्र वाला है, शपथ पत्र तो हम अब खुद से बनवा करके ले जाएंगे, और क्या लिखना है ये फॉर्मेट हमें वहाँ से मिल जाएगा सीएमओ ऑफिस से। बाकी हमारे पास कोई भी फॉर्मेट, कोई भी ऐसी प्रारूप मिलेगा तो हम आपके बीच में शेयर भी करेंगे। ये भी देखिए वही चीज़ें हैं, शपथ पत्र, प्रतिज्ञा पत्र, तो कोई एक फॉर्मेट मिलेगा उसी पर हमें ये लिख करके देना होगा। ये भी स्वघोषणा पत्र की तरह ही है, इसमें कोई शपथ पत्र या कोई नोटरी एफिडेविट देना नहीं है। बस इतने ही डॉक्यूमेंट्स है। इसमें आपको दिक्कत क्या हो रही है? डॉक्यूमेंट्स तो सभी समझ में आ जा रहे हैं कि इसमें डॉक्यूमेंट्स में क्या बनवाना है, कैसे बनवाना है, कब बनवाना है, समझ में तो आपको आ जा रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। तो डाउट नहीं होना चाहिए, बस आपने वीडियो को कंप्लीट सुनिए एक बार, एक बार वरना आपको समझ में आए चीज़ें, एक बार आप फिर से सुनिए, उसके बाद भी अगर आपको दिक्कत लगे हम आपस में भी बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि आज हम जितनी भी चीज़ें आप सभी के बीच में और शेयर कर पाएँ। कुछ हमारे पास कुछ और अगर जानकारी मिलती है, कोई डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं तो हम शेयर करेंगे ग्रुप में। कुछ चीज़ें यहाँ पर थोड़ा सा और देख लीजिए, जैसे हमें अपना प्रेफरेंस नहीं मिल पाया, कोई दूसरा प्रेफरेंस मिल गया। अब इसमें हम लोग कुछ कर तो नहीं सकते हैं फ़िलहाल में, हमें जो भी ज़िला अलाट हुआ रहेगा उसी ज़िले में जाकर के नियुक्ति पत्र लेना होगा। किस ज़िले में जाकर के हमें जो ज़िला अलाट हुआ है, हमारा नियुक्ति पत्र तो वहीं पर होगा, विभाग से नियुक्ति पत्र तो वहीं पर भेजा गया होगा।
आपकी पीडीएफ भी आपके उसी ज़िले में गई होगी तो जहाँ पे आपका नाम है जिस ज़िले में, तो आपको वहीं से जाकर के Joining Letter लेना होगा। अगर आप अपने ज़िले में जाएंगे तो वहाँ पर आपका तो नाम है नहीं उस ज़िले की पीडीएफ में, ठीक है। तो ये बिल्कुल आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि आपको अपने आवंटित ज़िले में जा कर के ही नियुक्ति पत्र लेना होगा। अपनी आवंटित ज़िले में जा कर के ही जो भी संबंधित डॉक्यूमेंट्स तैयार करने हैं, आपसे भी संपर्क करेंगे, लेकिन आप लोगों को अपने से भी आपको संपर्क करना है, अपने सीएमओ ऑफिस चले जाना है। अब कुछ बहनें कह रही हैं हमारा ओबीसी कैटेगरी था, हमारे 54 नंबर थे, सपोज that हमारा यूआर में सिलेक्शन हुआ और हमको अपना ज़िला मिला नहीं। ऐसा होना नहीं चाहिए था, हर ज़िले में सीटें हैं, कितना भी प्रेफरेंस आया होगा फिर भी 10-5% को समझ में आता है, लेकिन यहाँ पर तो ऐसे लग रहा है जैसे ज़्यादातर बहनों को अपना ज़िला मिला ही नहीं है, बहुत कम बहनों को अपना ज़िला मिला है, ऐसा लग रहा है। हालांकि जितने कमेंट हैं आपके, जितने भी अभी आपके मैसेज हैं ग्रुपों में आदि को देखते हुए तो लग रहा है कि शायद आधे बहनों को भी अपना ज़िला ना मिल पाया हो। और अभी तुरंत ज़िला चेंज करने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। आप देखेंगे कि ये सब चीज़ें भी होती हैं कि क्या आप देखेंगे उस समय कि कुछ लोग इस तरह से कि हम अपना ज़िला कैसे, हमें मनपसंद ज़िला मिल जाए, उसके लिए भी कोशिश कर रहे थे, वहाँ पर भी कुछ चीज़ें हुई नहीं है और इस तरह की चीज़ें होना भी नहीं चाहिए, सब कुछ पारदर्शी तरीके से होना चाहिए। जब आप ज्वाइनिंग लेने जाएंगे, ज्वाइनिंग आपकी हो जाएगी आपके ज़िले में सीएमओ पर ऑफिस पर, तो वहीं से फिर आपको पोस्टिंग का पता चलेगा। आपकी पोस्टिंग जो आपकी आगे की पोस्टिंग आदि होगी आपकी वहीं से होगी कि कौन सा ब्लॉक या कौन सा सेंटर आपको मिला। तो 21 को सभी डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना अनिवार्य तो नहीं है, लेकिन अगर आपके संबंधित ज़िले की सीएमओ सर से अगर बोला जाता है कि नहीं आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लेने हैं, तो प्लीज़ आपको डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी कर लेने हैं। बाद में आपको तैयार करना ही करना होगा 21 के बाद जब आप ज्वाइनिंग के लिए जाएंगे, तो इससे अच्छा है कि कोशिश करिए आपके पहले से ही आप वे डॉक्यूमेंट्स आप तैयार कर लें। चरित्र प्रमाण पत्र का जो नोटिस है ना, पीडीएफ है ना, आप उसी से जा करके आप एक क्लियर प्रिंट आउट निकलवा लीजिएगा। एक ये आपने नोटिस देखा होगा, बलरामपुर ज़िले के सीएमओ सर की तरफ से ये नोटिस है कि 21 तारीख को आपको जब नियुक्ति पत्र लेने जाना होगा तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स इन्होंने यहाँ पर मेंशन करवा दिए हैं, जो डॉक्यूमेंट्स आपको देने थे ज्वाइनिंग के समय। तो अगर आपके संबंधित ज़िले से अगर ऐसी अगर डिमांड की जाती है कि आपको डॉक्यूमेंट्स 21 तारीख को ही देना है, तो आप प्लीज़ तैयार कर लीजिए। जो डॉक्यूमेंट्स ना बन पाएँ उनके लिए आप बात कर लेंगे वहाँ पर, उसकी वजह से आपकी ज्वाइनिंग नहीं रुकेगी। Joining Letter ऐसा नहीं कि आपको नहीं देंगे, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपको डॉक्यूमेंट्स के लिए समय भी चाहिए बनवाने के लिए। अगर आप किसी कारणवश नहीं बनवा पाते हैं तो उसका आपको रीज़न बताना होगा, लेकिन उसके लिए आपको अपने संबंधित ज़िले के सीएमओ सर से बात कर लेनी होगी, सीएमओ ऑफिस में बात कर लेनी होगी अपने आवंटित ज़िले में, ठीक है। आपका अपना ज़िला से मतलब नहीं, जो ज़िला आपको अलाट हो गया अब उसी ज़िले में जो भी आपके आगे की प्रोसेस होनी है वहीं से आपको संपर्क करना होगा, वहीं पर आपको Joining Letter, वहीं से आपके डॉक्यूमेंट्स आदि तैयार करके वहीं से आपको डॉक्यूमेंट वहीं पर जमा भी करना होगा।
तो उम्मीद करते हैं यहाँ पर आपके सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। वीडियो थोड़ा सा बड़ा तो हो गया है, लेकिन कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर हम देने का प्रयास कर रहे थे और आगे की जो भी जानकारी और मिलती जाएगी आप सभी के बीच में शेयर करते रहेंगे। वीडियो को आप प्लीज़ पूरा एक बार कंप्लीट ज़रूर सुनिएगा। अगर आपने सुन लिया होगा तो बहुत अच्छा, अगर आपने ना सुना हो तो प्लीज़ पूरा एक बार ज़रूर सुनिएगा। शेयर भी आप सभी कर सकते हैं, आपकी इच्छा, ताकि सभी तक देखिए सही जानकारी पहुंच जाए। बहुत सारी बहनें परेशान हो रही हैं सही जानकारी न मिलने के कारण। तो शेष आगे की जो भी अपडेट होगी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और आप सभी को हमारे तरफ से बहुत बहुत बधाई है, शुभकामनाएं है आपके ज्वाइनिंग को लेकर के, आपके Joining Letter के लिए, आपके आगे के उज्जवल भविष्य को लेकर के। धन्यवाद।